Hello friends, welcome to my YouTube channel LM Academy. Triple C के स्पेशल lecture में हमने ऑलरेडी 17 lecture complete कर लिया है, जिसमें हमने chapter one introduction to computer, उसके बाद हमने चैप्टर टू ऑपरेटिंग सिस्टम के सारे ही थियरी पार्ट को कंप्लीट कर लिया है और उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को भी हमने डिस्कस कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप ज़रूर देखें। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। आज के lecture में हम Computer Communication और internet को डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर लें, जिससे आप डेली के डेली lecture का pdf अवेल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. तो फ्रेंड्स, ये हमारा lecture नंबर 18 है। इससे पहले हमने प्रीवियस lecture में ऑपरेटिंग सिस्टम और उससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। आज के आज के lecture में हम न्यू चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, जो हमारा अगला चैप्टर है Computer Communication एंड internet. तो ये हमारा नेक्स्ट चैप्टर है और आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हमारा टॉपिक होगा बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क्स। तो इसमें हम देखेंगे computer network होता क्या है, यानी व्हाट इज़ computer network और इससे रिलेटेड की कंपोनेंट्स क्या है और इसके जो भी प्रोटोकॉल्स होते हैं network के वो क्या होते हैं। तो ये सारे चीज़ हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. तो आज का हमारा जो पहला टॉपिक है बेसिक्स ऑफ computer network. तो इसमें हम पहले देखेंगे computer network होता क्या है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि जब एक से अधिक कंप्यूटर को किसी माध्यम से हम किसी कंप्यूटर को ऐड करते हैं, जोड़ते हैं और जो भी हम इंफॉर्मेशन share करते हैं, उस तकनीक को network कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Computer network कहा जाता है। यानी जब कोई भी कंप्यूटर दो या दो से अधिक कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, उस तकनीक को क्या कहा जाता है, computer network कहा जाता है। अगर network का माध्यम देखा जाए कि किस कैसे कनेक्टेड होती है, कनेक्शन लेस भी होता है और कनेक्शन ओरिएंटेड होता है। कनेक्शन लेस से हम क्या समझते हैं? कनेक्शन कनेक्शन लेस हम यह समझ सकते हैं कि जो भी हमारा network जुड़ा हुआ है वह किसी वायर्ड माध्यम से नहीं जुड़ा हुआ है, तो उसको हम कनेक्शन लेस बोलते हैं। और एक होता है कनेक्शन ओरिएंटेड, जो किसी वायर माध्यम से जुड़ा होता है, वायर मीडियम के से जुड़ा होता है। अब वायर मीडियम में जैसे हम बात करें तो ट्विस्टेड पेयर हो जाएगा, कोएक्सियल केबल हो जाएगा, फाइबर ऑप्टिक्स केबल हो जाएगा, ये सारे ही वायरलेस मीडियम की वायर वायर मीडियम की हम बात कर रहे हैं। वायर मीडियम में क्या होता है? वायर मीडियम में हमारा ट्विस्टेड पेयर केबल हो जाएगा, कोएक्सियल केबल हो जाएगा, फाइबर ऑप्टिक्स केबल हो जाएगा। अगर हम वायरलेस मीडियम की बात करें तो जैसे रेडियो वेव्स हो गया, आप अपने मोबाइल में ब्लूटूथ वगैरह का यूज़ करते हैं तो वो हमारा वायरलेस में आता है, इंफ्रारेड हो गया, सैटेलाइट कम्युनिकेशन हो गया, ये सारे हमारे वायरलेस मीडियम में आते हैं। तो क्या हमने क्या समझा कि जैसे कि कंप्यूटर में एक network दो या दो से अधिक डिवाइसों का एक समूह होता है जिसके द्वारा हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। अगर इसको देखा जाए तो ये दो तरह का होता है, एक होता है कनेक्शनलेस और एक होता है कनेक्शन ओरिएंटेड। ये अलग अलग सिस्टम इसमें शामिल होते हैं, जैसे कि network computer network में क्या होता है कि सर्वर होता है, मेन फ्रेम होता है, network डिवाइसेस होते हैं, ये आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तो हमने देखा कि computer network होता क्या है। तो बेसिकली देखा जाए तो computer network क्या होता है कि एक से अधिक कंप्यूटर किसी माध्यम से आपस में जुड़े होते हैं, उस तकनीक को क्या कहा जाता है, network कहा जाता है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं इसमें आगे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है ये हमारा एडवांटेज ऑफ computer network, यानी कि computer network के लाभ क्या है, एडवांटेज क्या होते हैं। तो अगर देखा जाए एडवांटेज में तो जो हमारा एडवांटेज हो जाएगा वो पहला एडवांटेज ये हो जाएगा कि जैसे कि हम computer network के माध्यम से ईमेल भेज सकते हैं किसी को। आपको पता होगा कि अगर आप किसी को ईमेल कर रहे हैं तो उसके लिए आपका network होना ज़रूरी है। जैसे कि आपके पास internet होगा तभी आप किसी को ईमेल भेज सकते हैं, टेलीफोन कॉल कर सकते हैं। ये हमारे एडवांटेज हैं computer network के। वीडियो कॉल कर सकते हैं, आजकल तो लोग वीडियो कॉल भी करते हैं वीओपी के थ्रू, वॉइस ओवर कॉल के थ्रू। और इस इसमें अगर दूसरा लाभ देखा जाए, एडवांटेज क्या होता है, तो इसमें एक ये होता है कि हार्डवेयर को हम इसमें साझा कर सकते हैं एक दूसरे को। जैसे कि मान लीजिए हमने कंप्यूटर, जो हमारा कंप्यूटर है उसको हमने क्या किया कि प्रिंटर से कनेक्ट कर दिया है। तो इसमें क्या होता है कि जो भी हम कमांड देते हैं प्रिंटर्स के थ्रू, कंप्यूटर के थ्रू, तो वो प्रिंटर से प्रिंट आउट हो जाता है, स्कैन कर लेता है। ये सारा ही computer network के थ्रू ही होता है। और अगर तीसरा एडवांटेज की बात करें तो इसमें ये होता है कि जैसे कि मान लीजिए अगर आपको कोई डेटा को share करना हो किसी को, तो इसके थ्रू डेटा share कर सकते हैं। तो ये सारे हमारे एडवांटेज होते हैं कंप्यूटर के, computer network के।
आगे देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है आज आज का। तो ये हमारा है कंपोनेंट्स ऑफ computer network, यानी network का network के कौन कौन से कंपोनेंट है। तो ये सर्वर हो जाएगा जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे, नोड्स हो जाएंगे, कौन कौन से नोड्स होते हैं, network केबल हो जाएगा। अब network केबल में अगर देखना चाहें कि कौन कौन से केबल होते हैं तो मैंने अभी ऊपर बताया कि जैसे इसमें दो तरह से हम डिवाइड डिवाइड कर सकते हैं, गाइडेड मीडिया या उसको बोल सकते हैं वायर्ड केबल, और एक होता है वायरलेस। इसमें वायर्ड में क्या होता है कि जैसे ईथरनेट केबल हो गया, कोएक्सियल केबल हो गया, ये सारे हमारे वायर वायर में आते हैं। और वायरलेस की बात करें तो रेडियो वेव हो गया, इंफ्रारेड वेव हो गए, ये सारे वायरलेस में आते हैं। फिर हम ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में डिस्कस कर लिया है। फिर network प्रोटोकॉल्स को देखेंगे। network प्रोटोकॉल्स में टीसीपी प्रोटोकॉल होता है, आईपी होता है, यूडीपी, ये सारे हमारे प्रोटोकॉल्स होते हैं। एक एक करके हम आगे आने वाले lecture में डिस्कस करेंगे। तो अभी फ़िलहाल आप देख लीजिए कि कंपोनेंट्स क्या होते हैं computer network के। तो ये सारे कंपोनेंट्स होते हैं, इसको हम आने वाले चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे, इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे कि network प्रोटोकॉल क्या है, उसमें टीसीपी, ओ एस पी सारा हम प्रोटोकॉल को डिस्कस करने वाले हैं। यूडीपी प्रोटोकॉल क्या होता है, ओएसआई मॉडल क्या होता है, ये सारे हम डिस्कस करने वाले हैं। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं हमारा। अब इसमें हम देखेंगे types of computer network, यानी कि computer network के टाइप्स कितने होते हैं, कितने तरह के computer network होते हैं। तो इसमें हमारा तीन तरह का computer network होता है। एक होता है लैन, लोकल एरिया network, दूसरा होता है वैन, वाइड एरिया network, और तीसरा होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया network, यानी इसको बोलते हैं मैन। इसमें एक और नोट कर लीजिए कि सबसे पहला अगर network की बात करें तो सबसे पहला हमारा network जो डिस्कवर हुआ था उसको अमेरिकन डिफेंस ने डिस्कवर किया था, अर्पानेट ने। तो ये हमारा सबसे पहला network है। ये पैकेट स्विचिंग का यूज़ करता था network. 1960 के टाइम में में भी इसको डिस्कवर किया गया था, अर्पानेट। चलिए देखते हैं एक एक करके सारे network को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला हम जो network डिस्कस करने वाले हैं लोकल एरिया network. तो लोकल एरिया network में क्या होता है, इसको हम लैन भी बोलते हैं, लैन लोकल एरिया network. तो इसका जो पूरा नाम होता है लोकल एरिया network होता है लैन का। यह एक ऐसा network है जिसका हम इस्तेमाल करके दो या दो से अधिक कंप्यूटर को जोड़ने के लिए किया जाता है, और यह लोकल एरिया में ही किया जाता है। जैसे आप किसी बिल्डिंग में अगर network को इस्टेब्लिश करना चाहते हैं तो ये लैन के थ्रू ही कर सकते हैं। तो लोकल एरिया network स्थानीय स्तर पर काम करता है, जैसे कि हमें किसी बिल्डिंग में network को एस्टेब्लिश करना है तो ये हमारा लोकल एरिया network होता है, या एक ऐसा network computer network होता है जो लोकल एरियाज़ में वर्क करता है, जैसे कि हमारा होम हो गया, अगर अपने घर में हम कोई network एस्टेब्लिश करना चाहें या किसी ऑफिस में करना चाहें या किसी बिल्डिंग में, यह सारे घर या हो गया बिल्डिंग हो गया, ये इसको कवर कर सकता है लोकल एरिया network के थ्रू। तो ये हमारा लोकल एरिया network में आता है। अब लोकल एरिया network के एडवांटेज देख लेते हैं क्या होता है। तो यह एक घर या बिल्डिंग तक ही सीमित रहता है और इसकी जो डेटा ट्रांसफ़र स्पीड होती है, अगर इसका एक एडवांटेज देखा जाए, मेन एडवांटेज, तो जो मेन एडवांटेज होता है डेटा स्पीड काफ़ी फास्ट होता है। जो भी हम डेटा ट्रांसफ़र करते हैं उसकी स्पीड काफ़ी फास्ट होता है, बहुत ही फास्ट होता है। और सबसे बड़ा दूसरा एडवांटेज ये है कि इसमें जो भी हमारा डेटा होता है सिक्योर होता है। तो ये हमारे सारे लैन के एडवांटेज हैं और इसमें डेटा को अरेंज नहीं करना पड़ता है। तो ये सारे हमारे लोकल एरिया network के एग्जांपल है। किसी अगर हम अपने घर में किसी network को इस्टेब्लिश करना चाहें तो लोकल एरिया network के थ्रू कर सकते हैं, किसी ऑफिस में या बिल्डिंग में। तो ये हमारा लोकल एरिया network होता है। इसके एडवांटेज मैंने बता ही दिया कि जो स्पीड होती है डेटा ट्रांसफ़र की काफ़ी फास्ट होता है और ये डेटा इसमें सुरक्षित होता है। ये हमारा हो गया लोकल एरिया network. अब पिक्चर में देख सकते हैं लोकल एरिया network की एक बिल्डिंग में अगर बहुत सारे कंप्यूटर कनेक्टेड हैं तो ये लोकल एरिया network के थ्रू आता है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा wide area network, WAN. WAN का विस्तृत रूप है वाइड एरिया network. तो इसमें क्या होता है कि यह जैसे कि वाइड एरिया network में यह केवल बिल्डिंग तक ही सीमित नहीं रहता है, न केवल एक सिटी तक ही सीमित रहता है, या बल्कि बोल सकते हैं इसमें वाइड एरिया network का डब्लू से होता है वाइड, और डब्लू से आप ये भी देख सकते हैं वर्ल्ड। ये वर्ल्ड वाइड network को कनेक्ट करता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी सिटी में कनेक्ट करें या किसी बिल्डिंग में कनेक्ट करें, यह वर्ल्ड वाइड कनेक्टेड होता है, यानी काफ़ी लार्ज एरिया को कवर करता है। यह सबसे बड़ा network भी होता है इसको, और इसमें जो भी हम डेटा को भेजते हैं वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन के थ्रू या internet के थ्रू ही डेटा को भेजते हैं। इस network में कंप्यूटर में जो आपस में होते हैं वो स्विच सर्किट होता है एक, उससे जुड़े होते हैं या पैकेट स्विचिंग के थ्रू जुड़े होते हैं। तो ये हमारा वाइड एरिया network आ गया। वाइड एरिया network में क्या होता है कि हम वर्ल्ड वाइडली इसमें कनेक्ट होते हैं internet के थ्रू, तो ये हमारा वाइड एरिया network में आता है। और इसका अगर एडवांटेज देख लें तो सब इसका एडवांटेज ये है कि पहला एडवांटेज ये है कि वायरलेस होता है। ये वैन जो होता है वायरलेस होता है।
और इसमें जो डेटा को हम भेजते हैं, उस जो भी सिग्नल को भेजते हैं सैटेलाइट के थ्रू भेजते हैं। तो जो भी डेटा को भेजते हैं सैटेलाइट या internet के थ्रू भेजते हैं, ये इसका एडवांटेज है। यह सबसे बड़ा network होता है, यानी लार्ज network होता है, ये सबसे बड़ा network बोलते हैं वैन को, वाइड एरिया network को, लार्ज network होता है। तो ये हमारे एडवांटेज हो गए इसके वाइड एरिया network के। आप पिक्चर में देख सकते हैं वाइड एरिया network, इसमें क्या होता है, एक वर्क स्टेशन होता है, सर्वर होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। तो ये सारे हमारे वाइड एरिया network में ही आते हैं। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, हमारा नेक्स्ट है हमारा मैन, मेट्रोपॉलिटन network. तो इसमें क्या होता है कि यह जैसे कि हमने पढ़ा था अभी, जो सबसे पहला network पढ़ा था लोकल एरिया network, उसका यह एक विस्तृत रूप बोल सकते हैं, जिसमें इसमें डेटा की जो स्पीड होती है 200 मेगाबाइट तक होती है। और ये लैन से तो बड़ा होता है और मैन से छोटा होता है। और इसमें जो network को हम एस्टेब्लिश कर सकते हैं, उसमें जैसे कि एक सिटी में network कनेक्ट करना हो, एक सिटी से दूसरे सिटी में कनेक्ट करना हो, जैसे आप दिल्ली में रह रहे हैं और गाज़ियाबाद में कनेक्ट करना हो, तो ये हम मैन का यूज़ कर सकते हैं। इसमें वायर्ड के थ्रू भी हम यूज़ कर सकते हैं, जो भी network एस्टेब्लिश करते हैं, जैसे कि इसमें हम राउटर यूज़ कर सकते हैं, स्विच हब वगैरह जो भी यूज़ करना चाहें अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा मैन होता है। मैन में क्या होता है कि मैन में क्या होता है कि जैसे कि एक सिटी से दूसरे सिटी में अगर network एस्टेब्लिश करना हो तो मैन का यूज़ करते हैं। लैन में क्या होता है कि लैन में जैसे कि एक बिल्डिंग में ही network एस्टेब्लिश करना हो या अपने घर पे एस्टेब्लिश करना है या ऑफिस में, तो ये एक हब हो गया, उससे network कनेक्टेड हो गए, तो ये लैन में होता है। मैन में क्या होता है कि एक सिटी से दूसरे सिटी में कनेक्ट कर सकते हैं। और जो सबसे बड़ा network होता है वैन होता है। तो वैन में क्या होता है कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री में अगर network कनेक्शन बना एस्टेब्लिश करना हो तो कर सकते हैं। तो ये हो गया लैन हो गया हमारा, मैन हो गया और वैन हो गया। तो ये हमारे तीन तरह के network होते हैं। और मैन का एग्जाम्पल देख सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जैसे कि एक सिटी कनेक्टेड है, फिर यहाँ दूसरे सिटी से कनेक्टेड है, तो ये मैन होता है। जैसे कि ये मान लो एक सिटी हो गया, दिल्ली हो गया, गाज़ियाबाद हो गया, ये नोएडा हो गया, तो ये सारे एक सिटी से दूसरे सिटी से कनेक्टेड होते हैं, ये मैन के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। और लैन में क्या होता है कि ऑफिस या होम में कनेक्ट करना हो तो होता है। जो वैन होता है वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में network एस्टेब्लिश करना हो तो उसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमने आज पढ़ा, types of network को डिस्कस किया हमने कि कितने तरीके के network होते हैं।
और जो आगे हम डिस्कस करेंगे उसमें हम देख लेंगे कि जो भी हमारा network एस्टेब्लिश्ड होता है वायरलेस में क्या यूज़ करते हैं और वायर्ड में क्या यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट चैप्टर में हम देखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।